हमारे जीवन में हमारा जो नाम है वो सिर्फ हमारी पहचान ही नहीं बताता है, बल्कि ये हमारी पर्सनैलिटी, हमारी energy और हमारे अस्तित्व को परिभाषित करता है। जब हम अपने main name यानी मुख्य नाम और nick name की बात करते हैं तो दोनों का ही हमारे जीवन में अलग अलग महत्व होता है। आइए इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करते हैं कि main name और nick name में अंतर क्या होता है और कौन सा नाम हमारी पर्सनैलिटी पर अधिक प्रभाव डालता है और law of attraction से क्या इनका कोई sambandh है या नहीं। तो सबसे पहले बात करते हैं जो main name है यानी मुख्य नाम की। मुख्य नाम वह नाम होता है जो जन्म के समय हमारे माता पिता, हमारे परिवार वाले हमको देते हैं। ये नाम हमारी पहचान का मूल आधार होता है। इस नाम का उपयोग हमारे जीवन के हर महत्वपूर्ण दस्तावेज में होता है, जैसे कि स्कूल प्रमाण पत्र में, पासपोर्ट में, आधार कार्ड में, बैंक खाते में, जहाँ पर भी मेन नाम की ज़रूरत होती है वहाँ यही नाम जाता है। ये हमारे अस्तित्व और सामाजिक पहचान का प्रतीक होता है और बाहर वाले जो लोग हैं वो हमें इस नाम से जानते हैं। किसी भी ऑफिशियल काम में हमारे यही नाम यूज़ होता है और इसीलिए इस नाम का प्रभाव हमारे जीवन पर बहुत ज़्यादा गहरा होता है। ये ना केवल हमारे ऑफिशियल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में, बल्कि हमारे व्यक्तिगत जीवन में भी हमारी पहचान को दर्शाता है। हमारा नाम हमारे लिए एक विशेष ध्वनि और ऊर्जा को वहन करता है जो हमारे आसपास के लोगों पर इसका असर डालता है। कई बार लोग अपने नाम को बदल भी लेते हैं, उसकी स्पेलिंग चेंज कर देते हैं ताकि उनके जीवन में पॉजिटिव रिजल्ट्स आ सके। जैसे कि इसका उदाहरण हम बात करें तो ज्योतिष या न्यूमरोलॉजी के आधार पर नाम का परिवर्तन करना। दूसरी तरफ अगर बात करें nick name की यानी उपनाम, तो ये हमें हमारे मित्रों द्वारा, परिवार या काफ़ी क्लोज लोगों द्वारा दिया जाता है। ये नाम अक्सर हमारे व्यक्तित्व के किसी विशेष पहलू या गुण पर आधारित होता है। Nick name आमतौर पर अनौपचारिक होता है, अनऑफिशियल होता है और लोगों के बीच में मजाक या प्यार भरे संबोधन के रूप में उपयोग किया जाता है। जैसे कि कोई बच्चा अगर गोलमोल होता है तो उसका नाम गोलू रख देते हैं और इसी तरह से अलग अलग नाम होते हैं। किसी का असली नाम राहुल है तो उसका नाम रॉकी रख देते हैं, राजू रख देते हैं। किसी का अर्जुन है तो उसका अज्जू रख देते हैं। किसी का कोई बड़ा नाम है तो बोलने में दिक्कत है तो उसका उसके नाम से ही मिलता जुलता छोटा नाम रख दिया जाता है। या फिर जो nick name होता है बिल्कुल ही अलग होता है उसका main name से। हालांकि nick name लोगों के बीच प्यार और निकटता का प्रतीक होता है, लेकिन ये हमारे जीवन का आधिकारिक हिस्सा नहीं होता है। ऑफिशियली अगर बात करें, कहीं पर भी अगर जहां हमें अपने प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स दिखाने होते हैं वहां आप ये नाम नहीं इस्तेमाल कर सकते हैं। Nick name का जो मेन यूज़ है, मुख्य रूप से इसका इस्तेमाल अनौपचारिक बातचीत में होता है और इसका आपके दस्तावेज या सामाजिक पहचान पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है। अब बात आती है कि दोनों में से किस में ज़्यादा energy होती है और किस में हमें ज़्यादा energy देनी चाहिए। तो जब बात आती है मुख्य नाम और निक नाम की और nick name की, तो किसको ज़्यादा energy देनी चाहिए, तो मुख्य नाम को हमेशा प्राथमिकता देनी चाहिए। मुख्य नाम आपके जीवन की आधिकारिक पहचान का प्रतिनिधित्व करता है और यही नाम आपके सामाजिक और पेशेवर जीवन में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।
आपके मुख्य नाम का आपकी आधिकारिक पहचान से सीधा संबंध होता है। आपके मुख्य नाम से आपकी पर्सनैलिटी, आपका व्यवहार और समाज में आपकी छवि बनती है। लोग आपको इसी नाम से जानते हैं और आपके जीवन की जो ज़्यादातर घटनाएँ हैं इसी नाम से जुड़ी होती हैं। अगर आप अपने मुख्य नाम में ऊर्जा और सकारात्मकता डालते हैं तो ये आपके जीवन में बहुत अच्छे परिणाम लाने में मदद कर सकता है। और अगर Nick name की बात करें तो Nick name अनऑफिशियल नाम होता है और इसका उपयोग मुख्य रूप से व्यक्तिगत या मजाकिया बातचीत में होता है। Nick name से जो भी जुड़ी ऊर्जा होती है वो इतनी गहरी नहीं होती है जितना आपके मुख्य नाम से जुड़ी होती है। इसे ज़्यादा महत्व देने की आवश्यकता नहीं है, ज़्यादा ज़रूरी नहीं है कि आप इसमें energy डालें, क्योंकि आपकी सामाजिक पहचान या पेशेवर जीवन में उतना प्रभाव नहीं डालता है। अब अगर Nick name का आप उपयोग ज़्यादा करते हैं, ज़्यादा energy देना की कोशिश करते हैं तो आपको क्या नुकसान हो सकते हैं? तो Nick name का उपयोग सामान्य तौर पर हानिकारक नहीं होता है, लेकिन इसे ज़्यादा महत्व दिया जाए तो हमेशा उपयोग में रखा जाए तो इसके कुछ नुकसान होते हैं। जैसे कि जब लोग आपको आपके Nick name से जानने लगते हैं तो कई बार आपकी असली पहचान छूट जाती है। ये विशेष रूप से तब होता है जब आपका Nick name आपके मुख्य नाम से बिल्कुल अलग होता है। कई बार Nick name मजाकिया या अपमानजनक हो सकते हैं, जो आपके सामाजिक छवि पर बहुत ज़्यादा नेगेटिव प्रभाव डाल सकते हैं। मान लीजिए उदाहरण के तौर पर अगर आपका Nick name किसी विशेष गुण या घटना पर आधारित है जो आपके लिए शर्मनाक हो, तो यह आपके आत्म छवि को नुकसान पहुंचा सकता है। अगर आप हमेशा अपने Nick name से पहचाने जाते हैं तो हो सकता है कि ऑफिशियली या प्रोफेशनली इन मामलों में भी लोगों को आपके असली नाम जाने में परेशानी हो सकती है, इससे कन्फ्यूज़न पैदा हो सकती है। अब इंसान की पर्सनैलिटी किस पर ज़्यादा प्रभावित करती है, मुख्य नाम पर या Nick name पर? इंसान की पर्सनैलिटी मुख्य रूप से आपके मुख्य नाम पर निर्भर करती है। नाम केवल एक पहचान नहीं है, बल्कि आपके व्यक्तिगत गुण और जीवन की दिशा को भी दर्शाता है। आपका मुख्य नाम आप आपके आधिकारिक पहचान से जुड़ा होता है और आपके जीवन में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसका असर आपके विचारों, भावनाओं और निर्णयों पर पड़ता है। वहीं Nick name आपकी पर्सनैलिटी के अनऑफिशियल पक्ष को दर्शाता है। ये अक्सर दोस्तों, परिवार के बीच सीमित होता है और इसका आपके जीवन के बड़े बड़े डिसीजन जो आप लेते हैं उस पर इतना असर नहीं होता है। अब अगर law of attraction की बात करें तो इन दोनों में से कौन सा नाम ज़रूरी है? तो law of attraction यानी आकर्षण का नियम इस बात पर आधारित है कि आप जिन विचारों, भावनाओं और ऊर्जा पर ध्यान केंद्रित करते हैं वही आपके जीवन में आकर्षित होते हैं। इस संदर्भ में आपका मुख्य नाम अधिक महत्वपूर्ण है क्योंकि ये नाम आपके जीवन की आधिकारिक पहचान से जुड़ा है। जब आप अपने मुख्य नाम पर ध्यान केंद्रित करते हैं और इसे पॉजिटिविटी, आत्मविश्वास और सपनों के साथ जोड़ते हैं तो ये नाम आकर्षण के नियम के तहत आपके जीवन में सकारात्मक चीज़ों को आकर्षित करने में मदद करता है।
मुख्य नाम आपकी आत्मा और पहचान से जुड़ा होता है और यही नाम आपकी वास्तविकता को प्रभावित करता है। अगर आप अपने मुख्य नाम के साथ सकारात्मक ऊर्जा को जोड़ते हैं तो आकर्षण का नियम आपके जीवन में उन चीज़ों को लाने में मदद करता है जो आप चाहते हैं। वहीं Nick name का आकर्षण के नियम में बहुत अधिक महत्व नहीं होता है, क्योंकि ये केवल अनौपचारिक रूप से इस्तेमाल होता है और उसमें उतनी गहराई नहीं होती है। अब अगर बात करें दोनों नामों का कंक्लूज़न की, तो मुख्य नाम और Nick name दोनों के अपने अपने महत्व हैं, लेकिन जहाँ तक जीवन, पर्सनैलिटी और law of attraction की बात है तो आपको अपने मुख्य नाम ज़्यादा यूज़ करना है और ये आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण है। इसे अधिक positive energy देने की ज़रूरत है क्योंकि ये आपकी आधिकारिक पहचान का प्रतिनिधित्व करता है और आपकी सामाजिक और व्यक्तिगत पर्सनैलिटी पर गहरा प्रभाव डालता है। Nick name का उपयोग सिर्फ अनौपचारिक तौर पर किया जाता है और इसे बहुत अधिक महत्व देने की आवश्यकता नहीं होती। इसीलिए आपके जीवन में जो सबसे अधिक प्रभाव होता है आपके मुख्य नाम का ही रहेगा, चाहे वह आपका व्यक्तिगत, प्रोफेशनल या फिर आध्यात्मिक क्षेत्र हो। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो को एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपके माइंड में भी कुछ ऐसे टॉपिक्स है जिस पर आप डिस्कशन चाहते हैं, इन्फॉर्मेशन चाहते हैं, तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। इसी तरह से आप हमारे वीडियोस को देखते रहें। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, हमें खूब सारा प्यार दीजिए। Thanks for watching.